फ्रेंड्स, PSC Wisdom में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे MPPSC Mains Paper 3 Science Tech की। इसमें हम 2020 का मेंस का पूरा पेपर 3 डिस्कस करेंगे। इसमें हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, write name of a non metal having lustrous property similar to metals. ऐसा नॉन मेटल का नाम बताना है जिसके में लस्ट्रस प्रॉपर्टी होती है। इसका मतलब ऐसा नॉन मेटल जिसमें शाइनिंग अपीयरेंस होता है मेटल्स के जैसे। ओके, ये है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो है वो 3 मार्क्स में आया है। हम इसको किस तरह से आंसर कर सकते हैं? सिर्फ हम हमसे इस क्वेश्चन में नेम पूछा है तो हम डायरेक्टली जो है आयोडीन एंड कार्बन लिख सकते हैं, ब्रैकेट में हम डायमंड एंड ग्रेफाइट लिख सकते हैं, तब भी इस क्वेश्चन में हमें पूरे 3 मार्क्स जो है वो मिल जाएंगे। ओके, अब हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन में नॉन मेटल्स का जनरली डल अपीयरेंस रहता है, पर कुछ इसमें एक्सेप्शंस है। एक्सेप्शंस ये है, आयोडीन और कार्बन जो है वो नॉन मेटल है पर उनका शाइनिंग अपीयरेंस है। ओके, कार्बन जो है उसके कुछ फॉर्म्स जो है उनका ही शाइनिंग अपीयरेंस है, कार्बन के सारे फॉर्म्स का शाइनिंग अपीयरेंस नहीं रहता है। तो कार्बन के कुछ फॉर्म्स में आते हैं डायमंड और ग्रेफाइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। काफ़ी लोगों को मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस में इसमें प्रॉब्लम जाती है, तो हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं कि ये क्वेश्चंस किस तरीके से होते हैं। ओके, ये क्वेश्चन है, what value will replace the question mark in the following equation. इस equation में यहाँ पर जो ये क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह कौन सी वैल्यू आनी चाहिए। ओके, ये जो क्वेश्चन है, ये जो equation है ये फ्रैक्शंस में है। तो मैं बता दूँ, इन फ्रैक्शंस को हम इस तरीके से सॉल्व करते हैं। जैसे ये लिखा है 4 integer 1/2। Okay, 4 into 2 plus 1 होगा इसमें। इसको हम फ्रैक्शन में इस तरीके से ले आ सकते हैं। 4 इंटू 2 होता है 8 प्लस 1 दैट इज़ 9, तो इसका आएगा 9/2। ओके, अब इसको हम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, 3 इंटीजर 1/6। ओके, तो 6 इंटू 3 18 प्लस 1 19, 19/6। ओके, फिर क्वेश्चन मार्क की जगह हम x अज्यूम करते हैं एंड then है 2 इंटीजर 1/3, तो 3 2 ज़ा 6 प्लस 1 7/3। ओके, देन है 13 इंटीजर 2/5, 13 5 ज़ा 65 प्लस 2 67/5। ओके, देन इसके बाद हम इन, इन सब का एलसीएम लेंगे, x को अलग ही रखेंगे, प्लस x इधर ही आ जाएगा अलग से। इन सब का एलसीएम आएगा 6, 2 है ये तो इसमें 3 का मल्टीप्लाई होगा तो 3 2 ज़ा 6, इधर से 9 3 ज़ा कितना हो जाएगा 27, Then six L C M में नीचे सिक्स है तो वन का हो जाएगा नाइनटीन इंटू वन तो नाइनटीन, सेवन है यहाँ पर और नीचे थ्री है तो थ्री का टू से मल्टीप्लाई होगा तब जाके सिक्स आएगा, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ये हमने ये सॉल्व कर लिए। ओके, इधर प्लस एक्स आ जाएगा और सिक्सटी सेवन बाई फाइव आ जाएगा। इन तीनों का एडिशन करेंगे, twenty seven plus nineteen plus fourteen वो होता है sixty by six plus x और sixty seven by five. Then x as it is ही रहेगा equals to sixty seven by five. यहाँ पर सिक्सटी बाई सिक्स प्लस में है, इक्वल टू के अपोजिट साइड जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा। X equals to sixty seven by five minus sixty by six. अब इसका हम एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे। ओके, इसका एलसीएम आएगा फाइव सिक्स का थर्टी एलसीएम आएगा, यहाँ पर थर्टी आ जाएगा। फाइव सिक्स का थर्टी होता है तो सिक्सटी सेवन में सिक्स का मल्टीप्लिकेशन होगा, सिक्स फाइव सा थर्टी होता है, सिक्सटी में फाइव का मल्टीप्लिकेशन होगा। ओके, तो x की वैल्यू आ जाएगी four zero two minus three hundred upon thirty. Okay, minus है, इसको माइनस करेंगे बचेगा one zero two by thirty. Fraction में हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा थ्री पॉइंट फोर। ये जो यहाँ पर x था इसकी वैल्यू हमने सॉल्व कर ली है, कितनी आई है three point four. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the cost price is ninety six percent of the selling price then what is the profit percentage. तो इस क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि अगर कॉस्ट प्राइस जो है वो नाइन्टी सिक्स परसेंट होती है selling price के तो प्रॉफिट परसेंट कितना रहेगा। ओके, तो हम selling price को इस क्वेश्चन में हंड्रेड अज्यूम कर लेते हैं, तो कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगी ninety six percent okay into hundred, cost price हो जाएगी नाइन्टी सिक्स। ठीक है, प्रॉफिट होता है S P minus C P, तो प्रॉफिट कितना आ जाएगा hundred minus ninety six, profit आ जाएगा चार रुपये का प्रॉफिट हुआ है। profit percentage होता है profit upon C P into hundred, profit हुआ है चार रुपये का, कॉस्ट प्राइस हमारी निकली ninety six, okay and into hundred करेंगे तो प्रॉफिट परसेंट आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स और four point one seven percent. Friends, इस क्वेश्चन में अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इवेल्युएट करना है इस equation को, twenty eight percent of four fifty plus forty five percent of two eighty, of मतलब मल्टीप्लाई रहता है, ठीक है। तो ट्वेंटी एट परसेंट परसेंट में है तो हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं, twenty eight by hundred, off है तो मल्टीप्लाई इंटू फोर फिफ्टी आ जाएगा, प्लस फोर्टी फाइव परसेंट है तो forty five by hundred into two eighty. Okay, फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को हम शॉर्ट में हमें जैसे ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करने पड़े, एग्जाम में इतना टाइम नहीं रहता है, तो हम इसका ये ट्रिक रहता है हम कॉमन एक अलग साइड पे निकाल दें तो उससे ही क्वेश्चन जो है वो बहुत काफ़ी इजी तरीके से सॉल्व हो जाता है। इन दोनों इक्वेशंस में, ये दोनों में प्लस के पहले वाली और प्लस के बाद वाली जितना भी चीज़ें कॉमन है हम अलग से निकाल देते हैं। तो कॉमन था twenty eight by hundred into four fifty, ये पूरा का पूरा ही कॉमन आ गया। अंदर क्या बचा, वन बचा, वन में मल्टीप्लाई करेंगे तभी ये आएगा, प्लस इस साइड भी वन बचेगा। ओके, तो अब इसको हम काफ़ी इजीली सॉल्व कर सकते हैं। Twenty eight into four fifty, one plus one होता है टू, अपॉन में हंड्रेड था। ओके, तो ये फोर्टी फाइव से आ, के ज़ीरो से हंड्रेड का ज़ीरो जो है वो कैंसिल हो जाएगा। अब हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, हम इसको टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन एंड फाइव नाइन ज़ा forty five and twenty eight into nine बचा तो वो आ जाएगा two fifty two. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by sustainable development. Sustainable development से हम क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन जो है थ्री मार्क्स में है। हम इसे शॉर्ट में किस तरीके से लिख सकते हैं कि sustainable development क्या होता है कि ऐसा डेवलपमेंट जो प्रेजेंट जनरेशन की नीड तो पूरी करे ही करे, साथ ही साथ फ्यूचर जनरेशन्स की जो भी नीड है उनको बिना कॉम्प्रोमाइज़ करे। ओके, इसका एग्जाम्पल हम कुछ देख लेते हैं। सोलर एनर्जी इसका एग्जाम्पल हो सकता है, क्रॉप रोटेशन हो सकता है। ओके, सोलर एनर्जी किस तरह से कि सोलर एनर्जी का हम यूज़ तो कर रहे हैं, उससे कुछ भी पॉल्यूशन नहीं होगा, तो ये एक sustainable development का एग्जाम्पल लिखा जा सकता है। क्रॉप रोटेशन हम कैसे देख सकते हैं कि हम क्रॉप्स का प्लांटेशन तो करते हैं पर सॉइल की फर्टिलिटी को इससे हम ख़राब नहीं कर रहे हैं, तो फ्यूचर जनरेशन की जो भी नीड है हम उसको अफेक्ट नहीं कर रहे हैं। और sustainable development ये चीज़ नहीं हुई जैसे हम किसी टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट कर रहे हैं पर उससे पॉल्यूशन हो रहा है, तो ये sustainable development नहीं हुआ। ठीक है, तो सोलर एनर्जी क्रॉप रोटेशन जो है ये ये काय के sustainable development के एग्जाम्पल्स हैं। हम एक थर्ड पॉइंट इसमें ये लिख सकते हैं कि 2015 में यूएन जनरल असेंबली ने 17 sustainable development गोल्स जो है वो अडॉप्ट किए थे, जो हमें 2030 तक ये टारगेट हमने रखा है इसको पूरा करने का। ओके, थ्री मार्क्स में हम शॉर्ट में इतना लिख सकते हैं कि development that includes fulfilling the needs of the present without compromising future. Examples में हम लिख सकते हैं solar energy and crop rotation. Okay, 17 sustainable goals by UN General Assembly. Okay, three marks में हमें शॉर्ट में आंसर्स लिखने रहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है IUCN and UNEP का फुल फॉर्म पूछा गया था। तो थ्री मार्क्स में अगर आया तो हम सिर्फ फुल फॉर्म लिख के भी छोड़ सकते हैं, तब भी हमें पूरे थ्री मार्क्स मिलेंगे इस क्वेश्चन में अगर हमने, क्योंकि फुल फॉर्म ही पूछा है। ओके, पर अगर थोड़ा हम एडिशन दे सकते हैं तो हमारा एक भी नंबर कहीं भी नहीं गया। ओके, IUCN का फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature. कब फाउंड किया गया था? 1948 में फाउंड किया गया था। हेडक्वार्टर जो है वो ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड है। हम इतना भी लिखेंगे तो हमें पूरे थ्री मार्क्स मिल जाएंगे। ओके, क्योंकि थ्री मार्क्स में दोनों है, IUCN भी है और UNEP भी है। UNEP का फुल फॉर्म क्या रहता है? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। कब फाउंड किया गया था? 1972 में फाउंड किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ है? नैरोबी केन्या में है। 193 यूएन मेंबर स्टेट्स हैं। ओके, इसमें हम IUCN में एम लिख सकते हैं। नाम से ही हमें इसका एम समझ में आ रहा है कि नेचर कंजर्वेशन होना चाहिए और नेचुरल रिसोर्सेज का सस्टेनेबल यूज़ होना चाहिए। प्रेसिडेंट इसके है IUCN के रज़न अल मुबारक। ओके, इसमें हम देखते हैं UNEP में मेंबर्स कितने हैं। पूरे 193 यूएन मेंबर की जितने भी यूनाइटेड नेशंस के मेंबर है वो UNEP के भी मेंबर है। मैंडेट इसका यही है कि एनवायरनमेंट से जो भी चैलेंजेस है, जो भी इश्यूज़ हैं, उनको सॉल्व किया जाए। जैसे क्लाइमेट चेंज इसमें इंक्लूड होगा, marine and terrestrial ecosystem, green economic development और जो भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड इश्यूज है सारी कंट्रीज इसमें उसको सॉल्व करती है, डिस्कशन होता है। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है causative agent of dengue fever के क्या कारण हो सकते हैं। तो पहला तो हम इसमें तीन पॉइंट्स में इस तरीके से लिख सकते हैं कि Dengue fever जो है ये मॉस्किटो से होता है, ये एक टाइप का वायरस होता है जो कि फ्लेविरियाड फैमिली का होता है। ओके, इसके वेरिएंट्स जो है चार टाइप के वेरिएंट होते हैं Dengue fever के, dengue virus one, dengue virus two, dengue virus three and dengue virus four. अगर इसमें Dengue fever में इन्फेक्शन से एक बार रिकवरी हो जाती है तो वो life long life long immunity develop हो जाती है। ओके, तो ये तीन पॉइंट हम इसमें लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया है theme of National Science Day 2022 की क्या थीम थी। तो हम इस क्वेश्चन में डायरेक्ट थीम लिख के भी छोड़ सकते हैं। नेशनल साइंस डे की 2022 की थीम ये थी, integrated approach in science and technology for sustainable future के लिए इंटीग्रेटेड अप्रोच होनी चाहिए। ओके, तब भी हमें पूरे थ्री मार्क्स मिल जाएंगे अगर सिर्फ हम थीम लिखते हैं तो। और ब्रैकेट में अगर हम ऐसा भी लिखते हैं कि नेशनल साइंस डे जो है ये ट्वेंटी एट फेब को मनाया जाता है रमन इफेक्ट की डिस्कवरी के कारण, तब भी इसमें हमें अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन है what is represented by gold colour in biotechnology. Biotechnology में gold colour जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है? तो इस ये थ्री मार्क्स के क्वेश्चन में अगर हम डायरेक्ट gold colour का बता सिर्फ लिखते हैं कि gold colour जो है वो बायो इंफॉर्मेटिक्स कंप्यूटर साइंस को रिप्रेजेंट करता है, तब भी हमें पूरे थ्री मार्क्स मिल जाएंगे। पर हम इसमें सारे कलर्स जो है वो एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि biotechnology होता क्या है। biotechnology ऐसी टेक्नोलॉजी होती है जो कि बायोलॉजिकल सिस्टम्स, लिविंग ऑर्गेनिजम्स का यूज़ करके प्रोडक्ट्स का डेवलप किया जाता है, उसे हम biotechnology कहते हैं। जैसे बेकिंग ब्रेड जो है उसमें यीस्ट का यूज़ करके ब्रेड बनाई जाती है, तो ये एक एग्जाम्पल है biotechnology का। अब हम कलर्स समझ लेते हैं कि कौन सा कलर biotechnology में क्या रिप्रेजेंट करता है। रेड biotechnology जो है मेडिसिन और ह्यूमन हेल्थ से रिलेटेड है। ओके, वाइट biotechnology जो है इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस, जैसे इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह हो गए, ये सब जो है वो वाइट biotechnology में आता है। ग्रीन biotechnology जो है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। ब्लू biotechnology marine biotechnology होती है। ओके, येलो जो है वो फूड एंड न्यूट्रिशन से रिलेटेड है। ग्रे जो है वो एनवायरनमेंट biotechnology है। ग्रीन हमने देखा कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है ग्रीन, ओके, पर इसमें जो ग्रे है ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। ओके, गोल्ड जो है वो बायो इंफॉर्मेटिक्स कंप्यूटर साइंसेस से रिलेटेड है। ब्राउन biotechnology जो है ड्राई रीजन्स और डेजर्ट से रिलेटेड है। वायलेट जो है वो लॉ एथिक्स एंड फिलोसॉफी से रिलेटेड है। एंड डार्क biotechnology जो है ये बायोटेररिज्म और बायोलॉजिकल वॉरफेयर से रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट है write names of five generations of launch vehicles developed by ISRO. Five generations launch vehicles कौन से हैं जो ISRO ने डेवलप किए हैं? तो ISRO के फाइव जनरेशन्स के जो लॉन्च व्हीकल है, पहला है S L V three develop किया था लॉन्च व्हीकल जो है, इसका फुल फॉर्म है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल थ्री। नेक्स्ट जो डेवलप हुआ था वो है था A S L V augmented satellite launch vehicle. Next था पी एस एल वी जो कि है polar satellite launch vehicle. Next है G S L V geosynchronous satellite launch vehicle and then क्या है G S L V mark three है geosynchronous satellite launch vehicle mark three. Okay, इसमें हम ये सबका नेम सिर्फ पांचों का नेम भी लिख देंगे तो हमें थ्री मार्क्स जो है वो इजीली मिल जाएंगे। ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है। Okay, how is electric energy obtained from oceanic energy? Oceanic energy से इलेक्ट्रिसिटी किस तरह से प्रोड्यूस हो सकती है? ओके, तो इसमें हम अगर थ्री नेम भी लिखते हैं, टाइड्स, वेव्स और ओशन करंट्स के थ्रू प्रोड्यूस हो सकती है, तब भी इसमें हमें थ्री मार्क्स जो है वो मिल जाएंगे। ओके, पर हम समझने के लिए देख लेते हैं। टाइडल एनर्जी जो है हाई टाइड और लो टाइड का यूज़ किया जाता है, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो टाइड्स के थ्रू हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। ओके, वेव एनर्जी वेव्स का यूज़ किया जाता है, is generated by converting the energy within ocean waves जो है उनका यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी को जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है। थर्ड क्या है, ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन। ये है, ये एक ऐसा प्रोसेस रहता है जिसमें टेम्परेचर डिफरेंस मतलब डीप कोल्ड ओशन वाटर और ट्रॉपिकल सरफेस वाटर्स का यूज़ करके एनर्जी को, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस किया जाता है। नेक्स्ट है ऑस्मोटिक एनर्जी। ये ऐसा टेक्निक रहता है जिसमें सॉल्ट वाटर रिजर्वायर और फ्रेश वाटर रिजर्वायर जो है एक मेम्ब्रेन के यहाँ पे रखे जाते हैं और उससे इलेक्ट्रिसिटी जो है वो प्रोड्यूस होता है, तो इसे हम सैलिनिटी ग्रेडियंट एनर्जी भी कहते हैं। ओके, तो इसमें अगर हम डायरेक्टली लिख दें tidal energy, wave energy, ocean thermal energy conversion and osmotic energy. Okay, तो थ्री मार्क्स हमें इसमें मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what do you mean by energy management से हम क्या समझते हैं। तो energy management क्या रहता है, planning and operation of energy का प्रोडक्शन, की एनर्जी किस तरह से प्रोड्यूस होगी उसका प्लानिंग करना, उसकी एनर्जी को किस तरीके से एफिशिएंट वे में यूटिलाइज कंज्यूम करना, उसकी प्लानिंग करना, प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन होना एनर्जी का और स्टोरेज होना। इसका ऑब्जेक्टिव क्या रहता है energy management का, ताकि रिसोर्स जो है उसका कंजर्वेशन और जुडिशियस यूज़ हो सके, क्लाइमेट का भी प्रोटेक्शन हो, कॉस्ट हमारी बचे और यूज़र्स जो है उनको परमानेंट एक्सेस मिल सके एनर्जी का जब उनको रिक्वायरमेंट रहे। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके MPPSC mains के पेपर थ्री के ही और भी बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। If you like please subscribe my channel. Thank you friends. And नीचे telegram channel की लिंक दी है जिसमें आपको पूरा सॉल्व पेपर का PDF जो है वो मिल जाएगा। Thank you.